शनिवार को कुछ युवकों को शहर के होली चौक स्थित जय स्तंभ पर भारतीय जनता पार्टी का ध्वज लहराते दिखाई पड़ते ही उन्होंने उस लहराते ध्वज को वीडियो तथा फुटेज के जरिए फेसबुक, व्हाट्सएप पर वायरल कर दिया। वायरल होते ही हड़कंप मच गया। जैसे ही वायरल होते ही इस वीडियो फुटेज से होली चौक पर भीड़ जमने लगी तथा जय स्तंभ जैसे श्रद्धा स्थान पर इस प्रकार की शरारत करने वालों पर कार्रवाई की मांग होने लगी।
बता दें कि होली चौक ये शहर की पुरानी बस्तियों में से एक है तथा आज़ादी के पहले से अंग्रेजी शासन का विरोध के रूप में देश की आज़ादी में अपना सरसव लुटाने वाले स्वतंत्रता संग्राम सेनानी इस चौक पर राष्ट्रीय ध्वज फहराकर अंग्रेजी सत्ता तथा उनके फरमानों की होली जलाते थे। तभी से इस चौक का नाम होली चौक पड़ा था। देश की आज़ादी के बाद से इस जय स्तंभ पर इस परिसर के स्वतंत्रता सेनानी तथा नागरिक यहाँ 15 अगस्त तथा 26 जनवरी को बड़े ही उत्साह से यह राष्ट्रीय ध्वजारोहण करते थे, जो आज भी जारी है। तथा गणेश उत्सव, दुर्गा उत्सव, रामनवमी, ईद, बाबा साहेब अम्बेडकर जयंती तथा अन्य महापुरुषों की जयंती तथा सामाजिक आयोजनों में से इसे बड़े ही उत्साह से सजाकर सर्वधर्म समभाव के प्रतीक के रूप में माना जाता है। लेकिन 8 अप्रैल शनिवार की शाम इस श्रद्धा स्थान पर भारतीय जनता पार्टी के ध्वज लहराते दिखाई देने से अचानक हड़कंप मच गया और देखते ही देखते भीड़ उमड़ने लगी तथा तरह तरह की चर्चाओं का बाजार गर्म होने लगा। घटना की जानकारी सावनेर पुलिस, तहसील प्रशासन, नगर प्रशासन को मिलते ही प्रभारी थानेदार रविंद्र मानकर, तहसील कार्यालय सावनेर तथा नगर परिषद सावनेर के आला अधिकारी, अग्निशमन विभाग आदि के कर्मचारियों ने घटनास्थल पहुंचकर संतप्त होते जमाव को शांत कर होली चौक पर लहरा रहे भारतीय जनता पार्टी के ध्वज को उतारा गया। हमारे स्थानिक संवाददाता ने 8 अप्रैल की शाम से देर रात तक चले इस संवेदनशील मामले की तह तक जाकर सच्चाई जानने की कोशिश करने पर पता चला कि हाल ही में संपन्न राम जन्मोत्सव के अवसर पर इस जय स्तंभ को भगवा पताका तथा केले के पेड़ तथा रोशनाई से सजाया गया था तथा 5 अप्रैल को भारतीय जनता पार्टी द्वारा आयोजित स्वतंत्र वीर सावरकर गौरव यात्रा का आयोजन किया गया था। इसी दौरान किसी कार्यकर्ता ने यह ध्वज लहराया हो, जो ऊंचे ऊंचे केलों के पेड़ तथा पत्तियों में दबा रहता था। पिछले दो दिनों से जारी तेज व अंधड़ हवाएं या बारिश के कारण उक्त केले के पेड़ गिरने से पेड़ों की आड़ में छिपा भारतीय जनता पार्टी का उक्त ध्वज लहराने लगा। घटनास्थल पर उपस्थित आला अधिकारियों ने उक्त ध्वज को उतारने से मामला फिलहाल तो शांत हो गया है, लेकिन गुस्साई भीड़ तथा कांग्रेस घटनास्थल पर उपस्थित आला अधिकारियों ने उक्त ध्वज को उतारने में मामला फिलहाल तो शांत हो गया, लेकिन गुस्साई भीड़ तथा कांग्रेस युवक कांग्रेस द्वारा उक्त मामले की उचित जांच कर श्रद्धा स्थान पर विशेष पार्टी का ध्वज फहराकर द्वेष फैलाने वालों पर मामला दर्ज कराने की मांग की गई है। फिलहाल किसी पर भी मामला दर्ज नहीं हुआ है। INBCN news के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।